वहीं साल 2019 के पहले दिन उत्तरा खंड की जंता को मुख्यमंत्री तिवेन सिंग रावत ने हेल्थ गिफ्ट दिया है राजधानी स्थित कोरेनेशन अस्पताल को जिलास्पताल बराने की दिशा में पहला कदम उठा लिया गया है नए साल के मौके पर मुख्यमंत्री ने अस्पताल का शिलान्यास किया 51.59 लाग की लागत से बनकर सयार होने वाले इस जिलास्पताल में MRI, CT scan, X-ray, pathology, ultrasound समेथ सभी जरूरी सुविधाय उपलब धूंगी जिलास्पताल बनने के बाद राश्ट्री योजनाओ को भी आम लोगों को बहतर लाब मिल सकेगा इस दोरान सौ बेडो की नई बिल्डिंग का भी मुख्यमंत्री ने शिलान्यास किया साथ ही प्रिधानमंत्री जन औशधी का भी लोकारपन किया दून मेडिकल कॉलेज के बनने के बाद से ही जिलास्पताल की मांग हो रही थी जिसको देखते हुए कोरोनेशन और गांदी चताब धियास्पताल को मिलाकर जिलास्पताल बनाने का फैसला लिया गया आज एक जनवरी 2019 को जिल अस्पताल का सिलानियास किया गया और जब सिलानियास की तिथी तैह है तो उसकी लोकारपण की भी तिथी तैह होनी चाहिए यह मेरा आगरह रहता है तमाम एजेंसियों से कि कोई भी काम समय पर प्रारम हो करके और समय पर समाप्त होना चाहिए और इसलिए हमने एक साल पांच महिना और तैईस दिन यानि कि तैईस जून 2020 को इसके लोकारपण की भी तिथी तैह की है